नोएडा। इस्कॉन मंदिर नोएडा में श्री कृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव का श्री गणेश हो चुका है। इस महोत्सव के तहत शनिवार 25 अगस्त को भव्य शोभायात्रा का आयोजन किया गया। शोभायात्रा सेक्टर 18 स्थित गुरुद्वारे से प्रारंभ होकर मेट्रो स्टेशन, सब मॉल, डीएम चौक, स्पाइस मॉल एवं अडोब चौक से होते हुए सेक्टर-33 स्थित इस्कॉन मंदिर पहुंची। शोभायात्रा के समापन के बाद यहां श्रद्धालुओं ने भंडारे में भगवान का प्रसाद ग्रहण किया। इस दौरान रास्ते में ही कई भक्तों ने भगवान के चरणों में प्रसाद अर्पित किया। राहगीरों ने किया भक्तों के साथ नृत्य। अट्टा मार्केट में खरीदारी के लिए आए कई लोग अपनी शॉपिंग छोड़कर इस शोभायात्रा में शामिल हुए। शोभायात्रा में शामिल रश्मि त्रिपाठी ने कहा कि हम यहां खरीदारी करने आए थे, हमने हरे कृष्ण की गूंज सुनी तो दुकान से बाहर आए, देखा कि यहाँ भक्त डांस कर रहे हैं तो हम भी उनके साथ डांस करने लगे। हम भाग्यशाली हैं जो इस शोभायात्रा के माध्यम से हमें भगवान कृष्ण का सानिध्य मिला। विकास वर्मा ने बताया कि मैं ऑफिस के काम से यहाँ आया था, काम खत्म होने के बाद घर निकल रहा था। इतने में मुझे शोभायात्रा दिखाई दी। मैं भक्तों का नृत्य देखता रहा, लेकिन थोड़ी देर बाद मैं खुद हरे राम हरे कृष्णा करते हुए उनके साथ नृत्य करने लगा। शोभायात्रा में पांच झांकियां शामिल। इस शोभायात्रा में पांच झांकियां सम्मिलित थीं। इन झांकियों में प्रथम झांकी श्री श्री गौर निताई, श्री कृष्ण एवं बलराम के अवतार की रही। कई लोग झांकियों के साथ सेल्फी लेते नजर आए। शोभायात्रा का मुख्य आकर्षण वृंदावन के राधा कृष्ण, द्वारका के राधा कृष्ण, कृष्ण बलराम एवं श्री राम दरबार, सीता, राम, लक्ष्मण, हनुमान सहित के रूप में सजे हुए बच्चों की झांकियां रहीं। बच्चों को देखकर लग रहा था कि राधा कृष्ण स्वयं नोएडा वासियों को आशीर्वाद देने हेतु पृथ्वी पर प्रकट हुए हों। कई देशों के भक्त हुए शामिल। विश्व के कई देशों के भक्तों ने इस शोभा यात्रा में भाग लिया। इसके अतिरिक्त शोभा यात्रा में बैंड, घोड़े एवं कीर्तन मंडलियां इत्यादि भी सम्मिलित थीं। जब भक्तों ने नोएडा की सड़कों पर हरे कृष्ण का कीर्तन किया तब कई राहगीर और दुकानदार भक्तों के साथ नृत्य करने लगे। शोभा यात्रा के दौरान हजारों लोगों को प्रसाद वितरित किया गया। इस दौरान कृष्ण भक्तों ने भगवद गीता, रामायण एवं अन्य आध्यात्मिक ग्रंथों का वितरण किया। शोभा यात्रा में 2000 से ज्यादा भक्तों भाग लिया। शिक्षा एवं भोजन वितरण इस्कॉन के दो मुख्य उद्देश्य। शोभा यात्रा के माध्यम से लगभग 3000 प्लेट प्रसाद वितरित किया गया। शोभा यात्रा का उद्देश्य नोएडा वासियों को 3 सितंबर सोमवार को श्री कृष्ण जन्माष्टमी उत्सव के लिए आमंत्रण देना था ताकि लोग भगवान का दर्शन लाभ लेकर उनकी कृपा प्राप्त कर सकें। रविवार को होगा बलराम जयंती महोत्सव। 26 अगस्त रविवार को बलराम जयंती उत्सव मनाया जाएगा। इस दिन भगवान बलराम का जन्म माना जाता है। शास्त्रों में भगवान बलराम को श्री कृष्ण के अवतार के रूप में स्वीकार किया गया है। कृष्ण लीला में बलराम भगवान श्री कृष्ण के बड़े भाई के रूप में प्रकट होते हैं। मुख्य उत्सव प्रात।
10 बजे से 2 बजे तक रहेगा, जिसमें कीर्तन, अभिषेक, आरती, कथा एवं प्रसादम रहेगा। एक विशेष पेय वारुणी जो भगवान बलराम जी को अत्यंत प्रिय है, का भोग लगाया जाएगा एवं भक्तों में वितरित किया जाएगा। भगवान बलराम अपने अनुज भगवान श्री कृष्ण के साथ गोपियों की मटकी फोड़ा करते थे एवं मक्खन चुराकर खाया करते थे। इसी लीला को याद करते हुए अनवरत कीर्तन के साथ मटकी फोड़ उत्सव मनाया जाएगा। इस गर्मी और उमस के मौसम में भगवान को शीतलता प्रदान करने के लिए झूलन उत्सव मनाया जाएगा, जिसमें सभी भक्त भगवान को झूला झूला सकेंगे।